जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को एक चमत्कारी फल का चमत्कारी उपाय बताने जा रहा हूँ। इस फल का नाम है धतूरा और ये शिव जी को अति प्रिय है और इसके काफ़ी चमत्कारिक गुण हैं। इसे आयुर्वेद में भी इस्तेमाल किया जाता है और इसी तरह से इसे तंत्र मंत्र टोने टोटके में भी काफ़ी उपयोग किया जाता है। ऐसा ही एक उपाय आज मैं आपको बताने वाला हूँ, जिससे कोई भी व्यक्ति बड़ी आसानी से इस उपाय को कर सकता है, बड़ी बड़ी ही सरलता से कर सकता है। और यदि वो पैसों के लिए कोई काम कर रहा है, कोई काम रुका पड़ा है या गति लानी है, तो इस उपाय से उसको उस काम में काफ़ी गति मिल जाएगी। और यदि कहीं उसको दस रुपये का लाभ होने वाला होगा तो इस उपाय को करने से उसे सौ रुपये का लाभ हो जाएगा। यानी ये काफ़ी फ़ायदेमंद चीज़ है, काफ़ी लाभकारक चीज़ है। इस उपाय को हर व्यक्ति को करना चाहिए। यदि कहीं पर भी उसको पैसे टके की तकलीफ़ है या वो ज़्यादा उम्मीद रखता है तो इस उपाय को उस व्यक्ति को करना चाहिए। तो दोस्तों, यदि आप मेरी चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूँ कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिनके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तंत्र, मंत्र, टोने टोटके इत्यादि के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। अंक शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र, व्रत व्रत, त्यौहार, पूजा विधि इत्यादि के बारे में भी समय समय पर जानकारी प्रदान करते रहते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ धतूरे का एक विशेष प्रयोग कि जिसके प्रयोग से, जिसके उपाय से व्यक्ति काफ़ी मात्रा में धन प्राप्त कर सकता है। इसके लिए आपको क्या करना है, किसी भी शिव मंदिर से, जहाँ भी शिव मंदिर में शिवलिंग पर आपको धतूरा चढ़ा हुआ दिखाई दे, उसे आपको ले लेना है चुपचाप। देखिए, ये क्रिया चुपचाप करनी है, उसको आप चुपचाप लेकर के आ जाएं। ये काफ़ी शक्तिदायक है, काफ़ी ताकतवर चीज़ है। जो शिवलिंग पर चढ़ा है वो उसका अपना ही एक अलग महत्व हो जाता है। देखिए, कोई भी चीज़ कहीं लगी है उसका वो महत्व नहीं है, लेकिन वो किसके साथ है उसका बहुत बड़ा महत्व होता है। तो जब वो शिवजी पर चढ़ गया तो वो अत्यधिक शक्तिशाली हो गया। तो इसको आप अपने साथ ले आएँ, एक ले आएँ, दो ले आएँ, जितना भी आपको मिले आप अपने साथ में इसे ले आएँ और इसे आप काट करके सुखा लें। इसको आप काट कर सुखा लें, धूप में सुखा लें। इसके बाद में आप इसको हल्का कूट लें और इसकी भस्म बना लें। भस्म कई तरीके से बनाई जा सकती है। आप इसको मिट्टी की हड़िया में डाल दें और नीचे से उपले की और लकड़ियों की आग लगा दें और इसको कपड़े से ऊपर से हड़िया का मुंह बांध कर इसको उस अग्नि पर रख दें। जब ये पूरी तरीके से खाक हो जाए, जल जाए, तब इसकी भस्म तैयार हो जाएगी। आप अपने अलग-अलग कई तरीके हैं, किसी भी तरह से आप इसकी भस्म तैयार कर सकते हैं। आप इसकी भस्म तैयार कर लें।
इसके बाद जब भस्म तैयार हो जाती है तो उसको और थोड़ा महीन कर लें, पीस लें, एकदम महीन कर लें। अब ये जो शक्तिशाली ताकतवर जो भस्म है, इसको आप क्या करें, थोड़ा सा कागज़ में आप इसको एक दो चुटकी लेकर के इसकी पुड़िया बना लें और इसको हमेशा अपने पर्स में रखें। ऐसा करने से कभी भी आपके पर्स में से पैसा ख़त्म नहीं होगा, चाहे कुछ भी हो, लेकिन आपके पर्स में पैसा हमेशा बना रहेगा। ऐसा, ऐसी ही एक पुड़िया आप जहाँ कहीं भी घर में पैसा रखते हैं वहाँ पर भी आप रख दें। अब जो भस्म आपके पास में बची है, आप जिस किसी भी काम के लिए जा रहे हैं, मान लीजिए पैसे टके के किसी भी काम के लिए जा रहे हैं, डील के लिए जा रहे हैं, किसी जॉब के लिए जा रहे हैं, मतलब पैसों से संबंधित आप किसी भी काम से जा रहे हैं, किसी से पैसा लेने के लिए जा रहे हैं या किसी को पैसा दे रहे हैं, ऐसे किसी भी काम में, पैसे के लेन देन के किसी भी काम में आप क्या करें, किसी भी एक नोट पर इसका तिलक लगा दें। जॉब के लिए जा रहे हैं, इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, डील के लिए जा रहे हैं, तो इसी का एक जरा सा हल्का सा एक भाल पर तिलक लगा दें, हल्का सा एक तिलक लगा लें और आप चले जाएं। आप देखेंगे कि आपकी जो कोई भी बिजनेस डील है वो काफ़ी अच्छे तरीके से और आपको फ़ायदा हो, आपको लाभ हो, इस तरह से वो डील संपन्न होगी। नौकरी में भी आपको ऐसा ही रिजल्ट मिलेगा। और यदि ऐसी पैसा या नोट दे करके कोई भी आप ज़मीन, मकान, मिलकत खरीदते हैं या कोई भी चीज़, तो वो भी आपको फ़ायदा दिलाकर ही जाएगी। तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।